ये वीडियो समर्पित है मेरे पापा को, जो कि हम सबके लिए प्रेरणा है और हमेशा रहेंगे। ये नेट नोट्स मुझे अपने स्कूल के सहपाठी के फेसबुक वॉल से मिले, तो इसलिए मैं लिंक इसमें वीडियो में डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी। चलिए अब शुरू करते हैं। पहला फैक्ट है कि भैंस के दूध में वसा की औसत मात्रा 7.2 परसेंट होती है, जबकि गाय के दूध में 3 टू 7 परसेंट वसा होती है। तो ये तो हम सब जानते हैं। तो इसलिए हार्ट पेशेंट लोगों को जो है वो भैंस का दूध कम पीना चाहिए, गाय का दूध वो ले सकते हैं। अल्फ़ा कैरोटीन एक प्रोटीन है जो मानव के त्वचा के बाहरी परत में पाया जाता है। लाल रक्त कणिका और आरबीसीज का निर्माण जो है वो अस्थि मज्जा में या बोन मैरो में होता है। ज़ीरोफ्थैल्मिया तथा रतौंधी विटामिन ए की कमी के कारण होता है। पाचन के दौरान स्टार्च को माल्टोज में एमाइलेज नामक का एंजाइम बदलता है। रक्त की अशुद्धियों को किडनीज या वृक्क छान कर अलग करती है। तो किडनी के अंदर नेफ्रॉन नाम की छोटी छोटी छन्नियाँ टाइप की होती हैं, सेल्स होती हैं, और जो कि जो है वो रक्त की अशुद्धियों को छान के अलग कर देती हैं। मनुष्य के गुणसूत्रों की संख्या 46 या 23 जोड़ी होती है। हेपेटाइटिस बी वायरस पीलिया रोग के लिए जिम्मेदार है। पीलिया मतलब हुआ जॉन्डिस, ये लिवर की बीमारी है। और पीलिया को आप पीलिया क्यों बोलते हैं? क्योंकि इसमें आपकी आंखें और नाखून जो है वो पीला नज़र आने लगते हैं। और ये जो पीलापन है वो जब लिवर ब्लड को आरबीसीज को ब्रेक डाउन करता है तो दो चीज़ें बनती हैं, उसको बोलते हैं बिलीरुबिन, बिलीवर्डिन, और उसके उसकी अधिकता के कारण अपने ब्लड में जो है वो पीला कलर आ जाता है। तो ओरल डिहाइड्रेशन सॉल्यूशन का प्रयोग दस्त और डिहाइड्रेशन के या निर्जलीकरण होने पर किया जाता है। इंसुलिन पैनक्रियाज में बनता है जो कि रक्त शर्करा को पचाने में सहायक होता है। यहाँ पचाना शब्द सही नहीं है। इंसुलिन जो है वो एक हार्मोन है जो कि सेल्स के में जो गेट्स गेट्स होते हैं उनको ओपन कर देता है, जिससे है ना ग्लूकोज अंदर चला जाता है। तो ये ग्लूकोज के एब्जॉर्प्शन में हेल्प करता है, ना कि उसको रक्त शर्करा को पचाने के लिए कोई रोल निभाता है। मानव भ्रूण का हृदय चौथे सप्ताह से धड़कने लगता है। तो फिर आप सोचिए, यदि कभी ज़िंदगी में आपको फीमेल फीटिसाइड का ख्याल आया है, अनजन्मे बच्चे को मारने का, तो ये कितना भयंकर काम है। दूध को पचाने के लिए आवश्यक एंजाइम रेनिन और लैक्टोज मानव के शरीर में आठ वर्ष की आयु से लुप्त हो जाते हैं। विटामिन डी को हार्मोन माना जाता है।
खुराक में प्रोटीन की अत्यधिक कमी से क्वाशियोरकर और मरास्मस नाम की बीमारी होती है। पशुओं के खुर और मुंह पका बीमारी वायरस के कारण होती है। उत्परिवर्तन के द्वारा द्वारा नए जीवों की उत्पत्ति के सिद्धांत को ह्यूगो डी व्रीज ने दिया था। सोडियम 24 रेडियो का समस्थानिक या फिर आइसोटोप है जिसे परिवहन तंत्र में खून के थक्के का पता लगाने के लिए यूज़ किया जाता है। Now this needs bit explanation. So समस्थानिक का मतलब हुआ आइसोटोप और जो परिवहन तंत्र में खून के थक्के का पता जो है वो आप सोडियम 24 से कैसे लगा सकते हो? जो रेडियो एक्टिव आइसोटोप्स रहते हैं उनको आप ट्रैक कर सकते हैं और सोडियम जो है वो सोडियम 24 भी जो है वो नॉर्मल सोडियम की तरह रिएक्ट करता है। तो जब वो ब्लड में इंजेक्ट किया जाता है तो जैसे अपने पूरे ब्लड में सोडियम सर्कुलेट होता रहता है, इन द सेम वे ये भी सर्कुलेट होता रहता है। तो फिर जहाँ ब्लड का सर्कुलेशन प्रॉपर नहीं है वहाँ पर जो है वो उसका भी सर्कुलेशन नहीं हो पाता है। मधुमक्खियाँ बारूदी सुरंगों का पता लगाने में उपयोगी होती हैं। <laughs> ये तो मुझे भी नहीं पता था। तो भाई मधुमक्खी की बात हुई तो शहद की बात क्यों नहीं करेंगे? तो शहद का मुख्य घटक फ्रुक्टोज और ग्लूकोज होता है। तो इसको याद करने के लिए आप ऐसा वो कर सकते हो क्योंकि फ्रुक्टोज जो है वो शक्कर से ज़्यादा मीठा होता है, इसलिए जो है वो हनी जो आपको है वो शक्कर से ज़्यादा मीठा लगता है। जीन गुणसूत्रों या क्रोमोसोम्स में होते हैं, तो जो जीन्स या फिर डीएनए जो है वो क्रोमोसोम्स में पाए जाते हैं। विटामिन बी ट्वेल्व साइनोकोबालामिन में कोबाल्ट पाया जाता है। तो ये तो नाम से ही क्लियर हो गया कि साइनोकोबालामिन है तो इसमें साइनाइड बॉन्ड होना चाहिए और को, कोबाल्ट भी होना चाहिए। इसके अलावा मैं आपको एक और बात बता दूँ कि जो साइनोकोबालामिन होता है उसका स्ट्रक्चर ऐसा होता है विटामिन बी ट्वेल्व का कि बीच में कोबाल्ट का मॉलिक्यूल होता है और आसपास जो है बाकी ऑर्गेनिक कार्बन के मॉलिक्यूल्स का एक पिंजरा सा बना होता है। हाँ, हीमोग्लोबिन में भी ऐसा ही होता है, पर जो बीच में एटम होता है वो आयरन का होता है। कैल्सीफेरॉल और डी पेंटानॉल जो है वो विटामिन डी के प्रकार हैं। आप आप ऐसे ऐसे याद कर दीजिए। और विटामिन डी हड्डियों के लिए इम्पोर्टेंट होता है, इसलिए कैल्शियम और कैल्शियम भी होता है, इसलिए नाम कुछ मिलता जुलता है। खून में हीमोग्लोबिन द्वारा ऑक्सीजन की आपूर्ति होती है। तो जब हीमोग्लोबिन कार्बन डाइऑक्साइड के साथ एक बॉन्ड बनाता है तो है ना कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन बनता है, और जब वो ऑक्सीजन के साथ बनाता है तो ऑक्सी हीमोग्लोबिन बनता है, और इसी के थ्रू जो है वो ऑक्सीजन की पूरे बॉडी में जो है वो आपूर्ति होती है। रेबीज़ का नाम का रोग जो है वो वायरस से होता है। चमगादड़ एक स्तनधारी जीव है, मतलब ये एक मैमल है, और ये चमगादड़ जो होता है वो अकेला ऐसा मैमल होता है जो उड़ सकता है। वर्णांध व्यक्ति या जो कलर ब्लाइंड व्यक्ति होता है वो लाल और हरे रंग में अंतर नहीं कर सकते। विटामिन बी को राइबोफ्लेविन भी कहते हैं।
मलेरिया प्लाज्मोडियम के कारण होता है। मनुष्य के शरीर में दंत वलक या इनेमल सबसे कठोर हिस्सा हड्डी होता है। सेलुलोज कोशिका भित्ति का मुख्य घटक होता है। तो सेल वॉल जो है वो केवल या कोशिका भित्ति जो है वो केवल प्लांट्स में पाई जाती है और प्लांट्स में ही सेल्यूलोज होता है। डॉक्टर क्रिश्चियन बर्नार्ड ने सबसे पहली ओपन हार्ट सर्जरी की थी। जैविक विकासवाद का सिद्धांत चार्ल्स डार्विन ने दिया था। लार में टायलिन और माल्टोज नाम के एंजाइम पाए जाते हैं। Not sure about this. हम जीवों में सबसे पहले भेड़ का क्लोन बनाया गया था। डॉली भेड़ पहली क्लोन जंतु थी जिसे रोजलिन इंस्टीट्यूट के इयान विलमुट से ने बनाया था। रागी नामक मोटा अनाज भोजन में कैल्शियम का सबसे अच्छा स्रोत है। तो यहाँ पे और इनफैक्ट मैंने देखा महाराष्ट्रियन हाउस होल्ड्स में बच्चों के लिए रागी बहुत अच्छा माना जाता है क्योंकि वो कैल्शियम का जो है वो गुड सप्लाई देता है। मछली में सबसे अधिक मात्रा में बहु असंतृप्त वसा अम्ल पाया जाता है। बहु असंतृप्त वसा अम्ल का मतलब हुआ पॉली अनसैचुरेटेड फैटी एसिड। इसलिए पशुओं की तुलना में मछली का मांस ज़्यादा स्वास्थ्यकर माना जाता है और ये हार्ट हेल्दी होता है, इसलिए जो है वो हार्ट पेशेंट्स के लिए भी मछली बहुत ज़्यादा या फ़िश ऑयल जो है वो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल मानी जाती है। पितृत्व ज्ञात करने के लिए डीएनए फिंगरप्रिंट तकनीक का उपयोग किया जाता है। तो डीएनए फिंगरप्रिंट तकनीक का उपयोग जो है वो और भी बहुत सारी चीज़ों के लिए किया जा सकता है, जैसे क्रिमिनल्स का पता लगाने और इन सब चीज़ों के लिए। त्वचा के नीचे वसा की परत शरीर की ऊष्मा का क्षय होने से रोकती है। तो इसलिए मोटे लोगों को जो है वो इन प्रिंसिपल सर्दी ज़्यादा नहीं लगनी चाहिए। और पर एक तरह से जो है यदि त्वचा के नीचे वसा की परत बहुत ज़्यादा होगी तो आपकी एनर्जी जो है वो आपकी बॉडी को गर्म करने के लिए खर्च नहीं होगी। इसलिए दुबले लोगों के लिए फैट लॉस करना आसान है, थोड़े मोटे लोगों के लिए नहीं होता है। चेचक का टीका एडवर्ड जेनर ने खोजा था और फीमर जांघ की हड्डी अपने पूरे शरीर की सबसे बड़ी हड्डी होती है। हृदय शरीर का वह अंग है जो कभी आराम नहीं करता। जब वो आराम करता है तो आप हमेशा की तरह हमेशा के लिए जो है वो लीन हो जाते हैं। उत्तेजना के समय एड्रेनालिन हार्मोन अधिक मात्रा में उस उत्तेज उत्सर्जित होता है। तो एड्रेनालिन को आप फाइट एंड फ्लाइट हार्मोन भी बोलते हैं। तो फाइट और फ्लाइट रिस्पॉन्स क्या हुआ जो है उसको उत्तेजना को ही तो कहेंगे। बी ग्रुप के व्यक्ति बी और ए बी वर्ग के व्यक्ति को रक्त, इसी प्रकार ए समूह के व्यक्ति ए और ए बी को रक्त दे सकता है। तो अब इसको समझने के लिए मैं आपको बताऊँ, जो कैपिटल ए और कैपिटल बी होता है वो हुई ब्लड में एंटीजन का नाम हुआ उसका, और जिनमें ये एंटीजन नहीं होता है उसको अपन ओ बोलते हैं। तो इस कारण ओ ब्लड ग्रुप वाले जो हैं वो सभी को अपना ब्लड दे सकते हैं। जो ए वाले हैं वो केवल ए को दे सकते हैं और जो बी वाले हैं मतलब जो ए, ए वाले हैं वो ए को दे सकते हैं और ए बी को दे सकते हैं। इस तरह बी वाले बी और ए बी को दे सकते हैं। या फिर बाइल जो है वो लिवर के द्वारा पैदा किया जाता है। धूप में विटामिन डी मानव शरीर में बनता है और पर्टिकुलरली आपके स्किन और उसमें जो है वो प्रोड्यूस होता है। आंवले में विटामिन सी प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। उसके अलावा हम तो जानते हैं सिट्रस फ्रूट्स में पाया जाता है, संतरे, नींबू वगैरह में। हड्डी का प्रयोग फास्फोरस की आपूर्ति के लिए उर्वरक के रूप में किया जाता है। मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी जो है वो स्टेपस कान की हड्डी है। तो पैर की हड्डी फीमोरल जो है वो सबसे बड़ी हड्डी हुई और सबसे छोटी हुई स्टेपस। थोड़ी देर पहले हमने ब्लड ग्रुप वालों के लिए पढ़ा था। तो ओ ब्लड ग्रुप का शरीर का रक्त आप सभी को दे सकते हैं, इसलिए ये सार्वभौमिक दाता या फिर यूनिवर्सल डोनर कहलाता है। ए भी रक्त समूह वाला जो है व्यक्ति वो सभी से रक्त ले सकता है, इसलिए उसे अपन सार्वभौम ग्राही या फिर यूनिवर्सल एक्सेप्टर बोल सकते हैं। रिंग वर्म या दांत की बीमारी जो है वो कवक या फंगस के द्वारा होती है। रक्त परिसंचरण की खोज विलियम हार्वे जी ने की थी। जन्म के बाद मानव के तंत्रिका तंत्र नर्वस टिश्यू में कोशिका का विभाजन नहीं होता। इनफैक्ट नर्वस टिश्यू में कोशिका का विभाजन कभी नहीं होता। वो केवल लंबी होती हैं, बड़ी होती हैं, परंतु उसमें कोशिका का विभाजन नहीं होता। कार्बोहाइड्रेट शरीर में ग्लाइकोजन के रूप में लिवर में संग्रहित रहता है। पीयूष ग्रंथि को आप मास्टर ग्रंथि या मास्टर ग्लैंड भी बोलते हैं, या फिर पिट्यूटरी ग्लैंड को आप मास्टर ग्लैंड भी बोलते हैं। आयोडीन थायराइड ग्रंथियों के काम को नियंत्रण करने के लिए आवश्यक है। गर्भवती स्त्रियों में प्रायः आयरन और कैल्शियम की कमी हो जाती है, क्योंकि ऑब्वियसली वो एक नई बॉडी बना रही हैं और हमारी बॉडी में सिवाय आयरन और कैल्शियम के है ही क्या, ब्लड और बोन्स ही तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ होती हैं। टीनिया सोलियम या फीताकृमि परजीवी सुअर और मानव की आंत में पाया जाता है। मनुष्य का दिल प्रति मिनट करीब बहत्तर बार धड़कता है। श्वेत रक्तकण रोगों से शरीर की रक्षा करते हैं। वाइट ब्लड सेल्स जो होती हैं वो शरीर के से रोगों की रक्षा करती है, मतलब सॉरी रोगों से शरीर की रक्षा करती है। दूध में विटामिन सी नहीं होता है, तो इसको याद रखने के लिए मैं आपको एक सिंपल सा फॉर्मूला दे दूँ। विटामिन सी को अपन बोलते हैं एस्कॉर्बिक एसिड, और एस्कॉर्बिक एसिड जो है वो एक एसिड है। यदि आप दूध में एसिड डालेंगे तो क्या करेंगे, दूध फट जाता फट जाएगा, इसलिए दूध में विटामिन सी नहीं होता है। तंत्रिका तंत्र में तंत्रिका कोशिका न्यूरॉन सेल सबसे लंबी कोशिका होती है, तो जब वो डिवाइड नहीं होती है इसलिए वो लंबी हो जाती है। आयोडीन की कमी से घेंघा रोग होता है, मतलब आयोडीन की कमी से ये जो घेंघा रोग है उसको गोइटर भी बोलते हैं, वो होता है। और ये यूजुअली आपकी थायराइड ग्लैंड को अफेक्ट करता है। जो घेंघा रोग होता है उसमें आपका गला जो है वो काफ़ी फूल जाता है और जो बेसिकली अपनी जो थायराइड ग्लैंड है वो काफ़ी ज़्यादा फूल जाती है।
और शरीर को प्रॉपर आयोडीन की मात्रा मिले उसके लिए नमक में आयोडीन मिलाया जाता है। तो ये आयोडीन वो लिक्विड आयोडीन नहीं होता है जो कि एलिमेंटल आयोडीन नहीं होता है, क्योंकि वो हाईली रिएक्टिव होता है, वो पोटेशियम आयोडाइड होता है जो कि नमक में डाला जाता है। हैजा की जीवाणु विब्रियो कोलेरी की खोज जो है वो रॉबर्ट कोच ने की थी। मानव रक्त का पीएच जो है वो सेवन पॉइंट फाइव से एट के बीच में होता है। हृदय को रक्त की आपूर्ति के अभाव के कारण दिल का दौरा पड़ता है। आमतौर पर प्रयोग किया जाने वाला मसाला लौंग पौधे की पुष्प कली से प्राप्त होता है। तो यदि आप लौंग को ध्यान से देखेंगे तो वो फूल की कली जैसी दिखती भी है। ऊतक संवर्धन टिश्यू कल्चर का उपयोग उद्यान कृषि की फसलों के विकास और प्रसार के लिए किया जाता है। मानव जठर में प्रोटीन पाचन के लिए उत्तरदायी अनुकूलम परिवेश अम्लीय है। तो जो स्टमक का जूस होता है आपका, उस, वो उसमें वो काफ़ी एसिडिक होता है। हाइपोथैलेमस के द्वारा मानव शरीर का तापमान नियंत्रण होता है। वयस्क मनुष्य का सामान्य रक्तचाप जो है वो 120 80 या फिर 120 80 एम एम पारा पारा के मिलीमीटर होता है। वयस्क मानव के शरीर में औसतन पाँच लीटर रक्त होता है। हालाँकि मैंने अपने स्कूल के टाइम में सात लीटर पढ़ा था, पर ठीक है। शिशु का लिंग पिता के गुणसूत्री योगदान पर निर्भर करता है। तो now this needs explanation. तो हमारे बॉडी में जो है वो हमारी सेल्स में जो डीएनए होता है उसमें पहले ही आपने पढ़ा था कि एक जोड़ी क्रोमोसोम जो है वो एक्स एक्स या एक्स वाई हो सकता है, तो उनको हम सेक्स क्रोमोसोम कहते हैं। यदि एक्स एक्स होता है दोनों का कॉम्बिनेशन तो जो शिशु का लिंग है वो मादा होता है, और यदि एक्स एक्स होता है तो फिर वो फीमेल होता है, और यदि एक्स वाई होता है तो फिर शिशु जो है वो मेल होता है। डीएनए का डबल हेलिक्स मॉडल क्रिक और वॉटसन ने दिया था। कछुए की जीवन अवधि सबसे लंबी लगभग 300 साल होती है। टर्पीन के तेल का का तेल जो है वो चीड़ के पेड़ से प्राप्त होता है। मादा एनोफिलीज मच्छर के काटने से मलेरिया होता है। तो बेसिकली कोई भी जो है वो फीमेल मच्छर ही काटती है, मेल मच्छर नहीं काटता है। <coughs> इस बात का हम ह्यूमन मादाओं से कोई लेना देना नहीं है। मलेरिया की दवाई कुनैन सिनकोना नाम के पेड़ की छाल से प्राप्त होती है। नींबू कुल सिट्रस के फलों में विटामिन सी पाया जाता है। पोलियो के ओरल वैक्सीन का विकास योनास साल्क ने किया था। हृदय और उसकी बीमारियों का अध्ययन कार्डियोलॉजी कहलाता है। तो बेसिकली जिस भी चीज़ के नाम के आगे कार्डियो लगा होता है वो हार्ट से रिलेटेड ही होती है। प्रोटीन शरीर के विकास के लिए अत्यधिक आवश्यक है। सबसे बड़ा पक्षी जो है वो शतुरमुर्ग या ऑस्ट्रिच है। रक्त में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा अधिक होने से जमाई आती है। स्वेदन या पसीना आना शरीर के ताप को नियंत्रित करने के लिए बहुत आवश्यक है। गाजर, मछली का तेल और हरी सब्जियां जो हैं वो विटामिन ए का अच्छा स्रोत हैं।
रेफ्रिजरेटर में खाना इसलिए ख़राब नहीं होता क्योंकि इसके न्यून तापमान में रोगाणुओं की वृद्धि रुक जाती है। कार्बोहाइड्रेट के बाद हमारे आहार में ऊर्जा का मुख्य स्रोत वसा है। टाइफाइड रोग पैदा किया जाता है सैल्मोनेला टाइफी के द्वारा। बैक्टीरिया की खोज की थी ल्यूवेनहॉक ने और डीएनए गुणसूत्रों में या क्रोमोसोम्स में पाया जाता है। विटामिन बी टू का एक अन्य नाम राइबोफ्लेविन भी है। बेरी बेरी रोग होता है विटामिन बी वन या थायमिन की कमी के कारण। तरबूज कौन से मौसम में उगाई जाती है? जायद या फिर गर्मी के मौसम में। गठिया रोग का कारण है जोड़ों में यूरिक एसिड क्रिस्टल्स का जमा होना। जुकाम होता है वायरल संक्रमण से। मूत्र का असामान्य घटक है एल्बुमिन। तो एल्बुमिन एक्चुअली एक तरह का प्रोटीन होता है और जैसा कि हमने पहले सुना था कि किडनी जो है वो एक ब्लड फिल्ट्रेशन का काम करती है। तो जब किडनी में हाँ, अच्छे से काम नहीं करती है तो एल्बुमिन को या फिर यूरिन के प्रोटीन्स को वो सेपरेट करने लगती है। ब्लड के प्रोटीन्स जो है वो यूरिन में आ जाते हैं, इसलिए जो मूत्र का जो है एल्बुमिन असामान्य घटक होता है। लाल रक्त कणिका का कब्रिस्तान कहा जाता है प्लीहा या फिर स्प्लीन को। तंबाकू स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है, किस कारण? निकोटीन के कारण। रुधिर वर्गों की खोज या फिर की थी या फिर रक्त समूहों की खोज की थी लैंडस्टीनर ने। मधुमक्खी पालन को एपिकल्चर भी कहा जाता है। एड्स का फुल फॉर्म है एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम। मानव रुधिर में मौजूद शर्करा की अधिकतर मात्रा होती है ग्लूकोज के रूप में। चलिए अब जीभ के स्वाद क्षेत्रों के बारे में जान लेते हैं। तो मीठा भाग जो है वो मीठे का स्वाद हमें जीभ के अगले सिरे से पता चलता है, खट्टे का पीछे के भाग से, पार्श्व भाग से, नमकीन किनारों पर और कड़वा जीभ के आखिरी हिस्से पर पता चलता है। मानव के हृदय में चार कक्ष होते हैं, दो अलिंद और दो निलय। यक्ष्मा या तपेदिक होता है ट्यूबरकुलोसिस बेसिलस बैक्टीरिया के कारण। शहद का मुख्य अवयव होता है फ्रुक्टोज। रक्त में प्लाज्मा सिक्सटी परसेंट होता है। पाश्चरीकरण के द्वारा दूध को 71.7 डिग्री सेल्सियस या फिर एक सौ इकसठ डिग्री फ़ारेनहाइट पर 15 सेकंड तक गर्म करके जीवाणु रहित किया जाता है। तो बेसिकली पाश्चराइजेशन में जो है या पाश्चरीकरण में दूध को करीब seventy one point seven degree Celsius में गर्म करते हैं और फिर उसके बाद अचानक से ठंडा कर देते हैं, जिससे जो है वो जीवाणु मर जाते हैं। पहला सफल हृदय प्रत्यारोपण किया था डॉक्टर सी एन बर्नार्ड ने या फिर क्रिश्चियन लीटलिंग बर्नार्ड ने। हृदय प्रत्यारोपण का मतलब हुआ हार्ट ट्रांसप्लांटेशन। पीलिया जॉन्डिस बीमारी है यकृत या लीवर की, ये हमने पहले भी सीखा था। भारत के राष्ट्रीय पशु बाघ का वैज्ञानिक नाम है पैंथेरा टाइग्रिस।
राष्ट्रीय पक्षी मोर का वैज्ञानिक नाम है पावो क्रिस्टाटुस। ईसीजी दर्शाता है हृदय की गतिविधि को। मानव शरीर में सबसे ज़्यादा मात्रा में पाया जाने वाला तत्व है ऑक्सीजन। <laughs> कार्बन होना चाहिए, हर चीज़ में कार्बन ज़्यादा होता है। पेचिश का कारण है एंड अमीबा हिस्टोलिटिका। अनुवांशिकता का नियम जो है वो ग्रेगर मेंडल द्वारा दिया गया था। नवजात शिशुओं को डीपीटी का टीका लगाया जाता है कुकर खांसी, टिटनस और डिप्थीरिया से बचाने के लिए। आयोडीन युक्त नमक लाभदायक होता है थायराइड ग्रंथि के लिए और इससे जो है वो गॉइटर या फिर घेंघा रोग जो है वो ठीक होता है। कैंसर एक ऐसा रोग है जिसमें कोशिकाओं का नियंत्रित विभाजन होता है। चमगादड़ बड़ा सिर्फ ध्वनि अल्ट्रासाउंड सुन सकता है, इसी कारण रात में आसानी से उड़ता है और विटामिन डी की कमी से बच्चों में सूखा रोग या रिकेट्स रोग होता है। कोशिका का पावर हाउस कहलाता है माइटोकॉन्ड्रिया। और किडनी की प्रक्रियात्मक प्रकार्यात्मक इकाई है नेफ्रॉन। योग्यतम की उत्तरजीविता सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट का सिद्धांत दिया था चार्ल्स डार्विन ने। और ये उस समय की जो है वो बाइबल के बराबर बिकी हुई किताब है। थैलीसीमिया एक अनुवांशिक रोग है जो रुधिर को प्रभावित करता है। डेंगू ज्वर का कारण है डेंगू वायरस और मानव त्वचा का रंग बनता है मेलेनिन से। सो, इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया और best of luck for your exam. और गुरु दक्षिणा के तौर पे आप इस वीडियो को जिसको भी ज़रूरत है उसके साथ ज़रूर शेयर करें।